नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, अगर आपके बिजली के बिल को करीब 50 से 60 यूनिट कम करना हो तो ऐसे में एक सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है कि आपके घर पर जो एग्जिस्टिंग inverter लगा हुआ है उसको हम रिप्लेस कर दें और रिप्लेस करने के बाद वहाँ पर हम लोग एक छोटा solar सेटअप लगा लें। ये solar सेटअप पूरी तरीके से सरप्लस कैपेबल होगा, जितना आपको inverter बैकअप देता है या वहाँ पर जो जितना जितना बिजली का कंजप्शन करता है, क्योंकि इसके अंतर्गत आपको बिजली का खर्च बिल्कुल नहीं करना। क्योंकि अगर आप एक सिंगल बैटरी का भी अपने घर पर inverter लगाते हैं तो पर डे दो यूनिट का कंजप्शन होता है आपके उस बैटरी को चार्ज करने के लिए। तो ऐसे में अगर आप एक सस्ता solar सेटअप, वो भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का आपको मिले, जिससे आप कुछ नहीं तो कम से कम 60 यूनिट तो अपने बिजली के बिल को बचा रहे हैं और उसके बाद आपको 24 घंटे और सातों दिन इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई मिले, तो इससे बेस्ट ऑप्शन नहीं हो सकता है। तो अगर आप भी एक ऐसे ही सस्ते सेटअप की तलाश कर रहे थे तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ यूटीएल की तरफ से जो न्यूली लॉन्च इनकी सीरीज है सन प्लस प्रो की, क्योंकि इसके अंतर्गत आपको सारी लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज देखने को मिल जाती हैं। इस inverter का पूरा इंटरफेस, पूरा रिव्यू और पूरे टेक्निकल फीचर्स बताऊंगा। और साथ में अगर आप इस सिस्टम के साथ एक अपना कंप्लीट सेटअप तैयार करते हैं तो उस सेटअप की कीमत क्या रहने वाली है। ये सिस्टम कैपेबल होगा आपका, दिन में आपको एक से दो फैन चलाने हैं, टीवी चलाने हैं, बल्ब जलाने हैं, या इलेक्ट्रिसिटी नहीं आ रही, चली गई, तो ऐसे में आप अपनी वॉशिंग मशीन भी चला सकते हैं। तो दिन के टाइम ये आपके मोस्टली जो घर के हल्के लोड हैं वो सभी चला लेगा। और रात में इसमें एक डिसेंट बैटरी बैंक का साइज देखने को मिलेगा, जिससे आप रात में भी एक दो फैन, लाइट और टीवी इजीली चला सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। चैनल पर नए हैं दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो 100% पसंद आएगा, ये मेरी गारंटी है, तो बिना लाइक के हुए मत जाइएगा। दोस्तों ये है यूटीएल कंपनी की तरफ से आने वाला सन प्लस प्रो inverter. इस inverter के अंदर आपको तीन मॉडल देखने को मिलते हैं, एक इनका 920, एक 1020 और तीसरा 1420। तो यहाँ पर आपके सामने डिस्प्ले में लगा हुआ है, ये है 1020 मॉडल। इस मॉडल का जो मेन तीन की फीचर्स हैं वो कंपनी ने बॉक्स पर ही मेंशन किए हैं, थोड़ा उनके बारे में बता देता हूँ कि पहला इसके अंतर्गत यूटीएल का जो पेटेंटेड RMPPT technology का solar चार्ज कंट्रोलर है, जो सबसे लेटेस्ट माना जाता है, वो चार्ज कंट्रोलर इसके अंतर्गत दिया है। इसके साथ ही यहाँ पर आपको चार्जिंग इन लो वोल्टेज, तो कई जगह ऐसी होती है जहाँ पर 100 के नीचे भी वोल्टेज चला जाता है और कई बार देखेंगे गर्मियों में लोग रात में एसी चला लेते हैं। अगर मान लीजिए हमें सिर्फ inverter से बैटरी चार्ज करनी है तो ऐसी कंडीशन में inverter नॉर्मल हमारा कट मार जाता है, पर अगर ये 90 वोल्टेज तक भी जाता है तो inverter आपकी बैटरी को चार्ज करेगा और साथ में आपकी इनइंटरप्टिव सप्लाई को भी मेंटेन करेगा। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज इस inverter का की फीचर है कि इसके अंतर्गत आप दोनों टाइप के पैनल लगा सकते हैं। मतलब अगर आप 12 वोल्ट लगाना चाहें तो 12 वोल्ट पैनल भी इस पर लगेगा और 24 वोल्ट लगाना चाहें तो वो भी पैनल इस पर लग जाएगा। इसका फायदा ये होगा कि आप छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा दोनों solar panel इस पर लगा सकते हैं।
तो चलिए एक बार इसके इंटरफेस पर नजर डाल लेते हैं, उसके बाद कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं, हर एक चीज नट बोल्ट का खर्चा तक बताने वाला हूं, तो वीडियो मिस मत करके जाइएगा विद हर प्रोडक्ट के प्राइस के। तो चलिए आप देख लेते हैं इसका इंटरफेस। तो यहाँ पर आपको सबसे ऊपर यूटीएल की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी, उसके नीचे सन प्लस प्रो इसका मॉडल नंबर दिया गया है, उसके नीचे देखें तो कंपनी ने यहाँ पर अपनी R M P P T technology का भी टैग लगा कर दिया है। इसके बीच में आपको कई इंडिकेटर्स देखने को मिल जाते हैं जो आपको हेल्प करते हैं inverter में हो रही एक्टिविटी को जानने में। सबसे ऊपर आपको ग्रिड स्टेटस, फिर ग्रिड चार्जिंग, फिर बैटरी ऑन है या नहीं है, ओवरलोड और ओवरहीट का प्रोटेक्शन, इसके साथ बैटरी स्टेटस और एसपीवी से चार्जिंग हो रही है या नहीं, ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। एक साइड इसमें आपको इसका ऑन ऑफ का स्विच देखने को मिल जाएगा। तो ये फ्रंट इंटरफेस हो गया। अब इसके बैक के इंटरफेस को देख लेते हैं, उसके बाद जो टेक्निकल फीचर्स हैं इसके वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो ये है इस inverter का बैक साइड, जिसमें यहाँ पर आपको एक कूलिंग फैन देखने को मिल जाता है, जिससे inverter आपका इजीली कूल रहेगा। यहाँ पर आपको कुछ स्विचेस देखने को मिल जाते हैं, जिसमें इस inverter में आपको दो मोड्स मिलते हैं, एक स्मार्ट मोड और दूसरा hybrid मोड। इसके साथ यूपीएस का स्विच देखने को मिल जाता है और सबसे अच्छी चीज़ है कि इस पर आपको बूस्ट चार्जिंग का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको सॉकेट दिया गया है आउटपुट वाला और यहाँ पर आपको मिल जाता है solar panel कनेक्ट कराने के लिए पोर्ट। इसमें रिवर्स एसपीवी का भी दिया गया है। अगर मान लीजिए आप प्लस में माइनस या माइनस में प्लस एड ऑन कर देते हैं तो ये आपको inverter इंडिकेशन के माध्यम से बता देगा और आपका inverter सुरक्षित रहेगा। अब ये यहाँ पर इसका टेक्निकल फीचर्स का स्टिकर दिया गया है, जिसको मैं डिस्प्ले पर लगा दे रहा हूँ, जिससे आप इसको ईजिली पढ़ सकते हैं। इसके अंतर्गत आपको सबसे पहले इसका model number Sun Plus Pro 1020 solar देखने को मिल जाता है। DC voltage 12 VTC 60 ampere plus minus five रहने वाला है। नॉमिनल वोल्टेज तो फिक्स रहता है। यहाँ पर इसकी कैपेसिटी 900 VA है, मतलब इस पर आप 720 वाट तक का लोड चला सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि इसकी जो वीओसी रेंज है वो भी काफ़ी अच्छी है, 15 से तिरपन है। इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास छोटे से छोटा भी पैनल है जिसकी वीओसी 15 तक है, आप वो पैनल भी इस पर लगा सकते हैं। और बड़े से बड़ा half cut bifacial, mono PERC, half cut bifacial या एन टाइप टॉपकॉन टेक्नोलॉजी, ये सारे पैनल इसमें आराम से आप लगा लेंगे, आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो अगर आपके पास पहले पॉलीक्रिस्टलाइन के पैनल पड़े हुए थे, आप inverter बदलना चाह रहे थे, तो आप इसकी तरफ जा सकते हैं, क्योंकि ये सबसे सस्ता सेटअप होने वाला है। इस inverter में solar inverter है तो पैनल कैपेसिटी मैटर करती है। तो इस सस्ते R M P P T technology के solar panel में, में आप यहाँ पर लगा सकते हैं 560 वाट का solar panel. आप एक तरफ से तो आपको लगेगा 560 वाट का पैनल काफी कम है, पर दोस्तों अगर हम इसकी पीडब्ल्यूएम से तुलना करेंगे तो करीब पीडब्ल्यूएम में अगर आप 800 वाट का पैनल लगाएंगे तब वो पैनल आपका करीब साढ़े पाँच सौ और छह सौ वाट के तरीके काम करेगा, क्योंकि वो ओल्ड टेक्नोलॉजी है, ये R M P P T technology है, जिससे आपका कम पैनल में भी आपको ज़्यादा आउटपुट देखने को मिलेगा। तो सिंगल बैटरी 12 वोल्ट का सिस्टम है, तो सिंगल बैटरी के हिसाब से इसमें एक डिसेंट साइज का पैनल देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं इस inverter के प्राइस के बारे में। तो दोस्तों इस inverter का प्राइस मार्केट में मिलने वाले सभी inverter के प्राइसेस में सबसे कम रहने वाला है।
और ये आपको एक नॉर्मल inverter के प्राइस में करीब साढ़े पाँच से छः हज़ार के बीच देखने को मिल जाएगा। आप इसके लिए नीचे नंबर दिया गया है, आप उससे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और आपको जो इसका आज का करंट प्राइस चल रहा है उसके बारे में पता चल जाएगा। तो यहाँ पर मान के चलते हैं कि हम अपने inverter को सन प्लस प्रो को परचेज कर रहे हैं, जिसमें हमारा साढ़े पाँच सौ छः, पाँच सौ साठ वाट का पैनल सपोर्ट है, अच्छी बीओसी है, तो इसकी कीमत हमें करीब पचपन सौ रुपये पड़ेगी जाकर। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, अब इस पर हम solar panel लगा रहे हैं। मान लीजिए हम इस पर एक 550 वाट का solar panel लगा दे रहे हैं, जिसकी आज की रेट में अगर solar panel की प्राइस देखें तो बीस रुपये पर वाट आपको solar panel पड़ रहा है, जहां पर आपका करीब ग्यारह हज़ार रुपये का solar panel हो गया। तो जो टोटल अमाउंट है वो हो गया साढ़े सोलह हज़ार रुपये का, क्योंकि साढ़े पाँच हज़ार का inverter था। तीसरा मेन कंपोनेंट लगेगा इसमें बैटरी का। नॉर्मल लोग 150 एस की बैटरी लगाते हैं, तो अगर यहाँ पर हम मान लीजिए 150 एस के बीच में बैटरी लगाएं, इस पर आप 200 एस तक की बैटरी को लगा सकते हैं अगर आप ज़्यादा बड़ा बैटरी बैंक चाहते हैं। पर 150 एस की जो बैटरी की कॉस्टिंग आएगी वो आपकी करीब बारह हज़ार रुपये की कॉस्टिंग आ जाएगी। तो जब हम टोटल अमाउंट जोड़ेंगे तो करीब साढ़े अट्ठाईस हज़ार रुपये का टोटल अमाउंट हो जाएगा। और अब बचा हमारे पास structure, wire, M C four connectors और इसके साथ ही इंस्टॉलेशन। इंस्टॉलेशन करने में इसका कोई बहुत प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, सीधे कनेक्शन आपको इसमें जोड़ देने हैं। अगर आप सिंगल पैनल लगा रहे हैं और डबल बारह बोर्ड के पैनल लगा रहे हैं तो वहाँ पर आप वीओसी मेंटेन कर सकते हैं। पच्चीस पच्चीस वीओसी के पैनल हैं तो उन दो को सीरीज में करके पैरेलल कर सकते हैं। आप ऐसे कर सकते हैं या उन सबको पैरेलल भी लगा सकते हैं, क्योंकि मिनिमम वीओसी पंद्रह रहने वाली है। तो कनेक्शन आप कैसे भी करें, इसका कनेक्शन आपसे गलत नहीं होगा। बस नंबर्स आप पैनल्स ना बनाएं, वो आप सिर्फ 560 वाट तक रखें। अब अगर आपका इसमें स्ट्रक्चर और वायर का खर्चा बताएं तो एक पैनल लगाने के लिए आपको करीब टोटल अगर अमाउंट बताऊं तो आप करीब ढाई से तीन हज़ार रुपये में वायर, इसका structure, M C four connector सब कुछ आ जाने वाले हैं। मतलब अगर आप तीस से इकतीस हज़ार तक का भी बजट रखते हैं तो आप एक ऐसा solar system अपने घर पर लगा लेंगे जिससे आपको कभी ये नहीं लगेगा कि आपके यहाँ इलेक्ट्रिसिटी की प्रॉब्लम हो रही है। जो भी बेसिक लोड्स आपके हैं, मिक्सी चलाना है तब भी ये कैपेबल है, तो इन सभी लोड्स को चलाने के लिए आप मात्र तीस हज़ार खर्चा करके एक ऐसा सिस्टम बना सकते हैं जो आपकी बेसिक नीड्स को फुलफिल कर देगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया था तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए थे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। मेरा नाम था सूर्यांश और आप देख रहे थे Suryansh Prashant awasthi YouTube channel.